हेलो एप्रिवन आपके अपने चैनल हिमाचली निलम की चत्म में आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स कैसे हैं आई वोप सभी अच्छ होंगे तो आज मैं मनाने जारी हूँ चीज बेस संड्वीच जिसकी रेस्पी मैं आप सभी के साथ भी शेयर करूँगी बट्व संड्वीच बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं वाइट रंग के स्लाइस चार दोस ऐसे लिए हैं मैंने अमूल बटर के दो लिए हैं मैंने अमूल जिस स्लाइस सौस मियोनिस टमाडर, खीरा और प्यास को मैंने छोटे-छोटे पीसिज में कट करके रख लिया है तो सबसे पहले हम ब्रेट स्लाइस को साइड से काट लेंगे ब्रेट के स्लाइस के साइड की किनारी को हम कट कर लेंगे मैंने ब्रेट के सबी स्लाइस के किनारे काट के साइड कर लिये है अब ले लिये हैं मैंने टमाडर, खीरा और प्यास इसको मैंने कट करके रखा हुआ था और मैंने ले ली हैं मियोनिस इसमें डाल दी हैं मैंने दो चमच किसान सौस इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं एड़ करूंगी इसमें सॉस के दो चम्मच और साथ में एड़ करूंगे जो हमने मियोनिस रखी हुई थे दो चम्मच इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब ले लेंगे हम द्रेड स्लाइस इसके उपर मियोनिस और जो कैचप कैचप इसमें मिलाया था उसे भी हम साथ में एक साथ इसके साथ डाल लेंगे इसे अच्छे से खेला लेंगे अब डाल दूँगे मैं इसमें एक मिक्स्चर जो हमने बना के रखा था इसे हम साथ तक डाल लेंगे और इसके उपर डाल देंगे हम चीज स्लाइस अब मैं डाल दूँगे इसमें चीली फ्लेक्स यह ओप्सनल है अगर आप इसमें डालना चाहें तो डाल सके नहीं तो इसमें स्किप भी कर सकते हैं और और गयनो और इसके उपर से रख देंगे हम दुबारा से एक स्लाइस अब मैं इसमें डाल दूँगी बटर इसके उकटा देंगे हम सेंवीच अब हम सेंवीच को परेट लेंगे इसे दूसरे साइड के अच्छे से काणिए तो हमारा गर्मा गर्म चीज सेंवीच रेडी हो चुका है आप इसे ब्रेकफास्ट में बढा के खासकते हैं अगर आपको सेंवीच की रेस्पिप संदा आएगी तो इसे फ्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर किजिए का फ्रेंड्स